जय शनिदेव। अगर इस साल बचे हुए छः महीने में आपको खुश रहना है तो आपको शनिदेव को प्रसन्न करना ही होगा। और ये कैसे हो सकता है? बहुत आराम से हो सकता है, बस आपको सही जानकारी होनी चाहिए। बताने तो मैं जा ही रही हूँ। आज आपकी राशि के हिसाब से शनिदेव को प्रसन्न करने वाले उपाय आपको बताऊंगी। आपकी राशि पर शनि की ढैया का क्या कहर होगा और बचने का क्या उपाय होगा ये भी बताएंगे। आपके बचे हुए साल में शनि के कोप से बचने वाली जानकारी होगी। शनिदेव आपसे प्रसन्न रहेंगे, साथ ही आपको वो गलती भी बताएंगे जिससे शनि आपसे नाराज होते हैं और आपको शनि कृपा दिलाने वाले अचूक उपाय भी बताए जाएंगे। आपके आधे साल को ठीक करने के लिए पांच महा उपाय बताने जा रही हूँ, सभी शनि से जुड़े होंगे। पहला महा उपाय से बात की शुरुआत करते हैं। क्या बचे हुए साल को शनि के प्रकोप से अपने आप को बचाना चाहते हैं? सैटरडे के दिन पहले, यानी कि शुक्र मतलब सैटरडे के एक दिन पहले शुक्रवार को सवा सवा किलो काले चने अलग अलग तीन बर्तनों में भिगो दें। अगले दिन नहाकर, सैटरडे के दिन नहाकर साफ कपड़े पहनकर शनिदेव का पूजन करें। चनों को सरसों के तेल में आप तड़का लगा लीजिए। इनका भोग शनिदेव को लगाएं और फिर अपनी समस्याओं के निवारण के लिए प्रार्थना करें। इसके बाद पहला सवा किलो चना किसी जानवर को खिला दें, दूसरा सवा किलो चना ज़रूरतमंद को बांट दें और तीसरा सवा किलो चना मछलियों को खिला दें। इस उपाय से शनिदेव का प्रकोप समाप्त होता है। आपके बचे हुए साल को शनिदेव की कृपा से संकट मुक्त बना लीजिए। शनिदेव ऐसे देव हैं जो प्रसन्न हो जाएं तो आप मालामाल हो जाएंगे और गुस्सा हो जाएं तो कंगाल। अभी साल खत्म होने में करीब छः महीने बाकी हैं और आप इन महीनों में शनिदेव को प्रसन्न कर लीजिए। आपकी राशि के हिसाब से आपको शनिदेव के प्रकोप से बचाने वाले उपाय बताने जा रही हूँ। मेष राशि वालों के लिए खुशखबरी है। बचे हुए साल में आपके ऊपर शनि साढ़े साती और ढैया का बहुत कम या ये कहें कि बिल्कुल भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। नौकरी करने वालों के लिए अच्छा रहेगा, लेकिन अगर बिजनेस करते हैं तो भी समय अच्छा रहने वाला है। बचे साल आपकी फाइनेंशियल कंडीशन बेटर होगी। परिवार के साथ भी अच्छा समय बीतेगा। पिता की सेहत का ध्यान रखें। आपकी शादीशुदा जिंदगी ठीक ठाक दिख रही है। बचे साल का उपाय, शनिवार के दिन उपवास रखें। वृषभ राशि के लोग, अगर आपकी राशि वृषभ है तो बता दें कि अभी बचे हुए साल में आपकी राशि पर शनि की ढैया का प्रभाव होगा। आने वाले ढाई साल तक आपको कई मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए मेरी सलाह है कि इस साल में कोई भी बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करें। आपकी आर्थिक स्थिति खतरे में रहेगी, खर्चे बढ़ेंगे, धन का आना धीरा हो जाएगा। परिवार में भी तनाव की स्थिति बनी रहेगी। बचे साल का उपाय, शनिवार के दिन काले घोड़े की नाल या नाव में लगी कील का छल्ला पहने।
मिथुन राशि की बात करते हैं। साल 2018 में बचे हुए महीनों में शनि की दृष्टि से अच्छा रहेगा। शनि साढ़े साती और ढैया से बचे रहेंगे। जॉब या बिजनेस दोनों में सफलता प्राप्त होगी। जॉब में प्रमोशन की संभावना है। स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा है। एजुकेशन से विदेश जा सकते हैं। शादीशुदा जिंदगी में चिंता दिख रही है। किसी को प्रपोज करने की सोच रहे हैं तो इसमें देरी ना करें। बचे साल का उपाय, सैटरडे के दिन अपने दाएं हाथ के नाप जितना ऐसे 19 हाथ लंबी डोरी का धागा लेकर इसको यूं माला की तरह गले में धारण करें। चलिए बात करते हैं आज के एस्ट्रो स्पेशल का। शनिदेव को ठीक करना चाहते हैं तो आपको एक खास काम का ध्यान रखना है। शनिदेव के इष्ट हैं महादेव। शिवलिंग के ऊपर अगर आप शनि का कोई भी सामान डालेंगे, काले तिल हो गए, काला नमक हो गया, सरसों का तेल हो गया, सरसों के तेल से रुद्र अभिषेक कराएंगे, शनिदेव आपको कभी भी परेशान नहीं करेंगे। अब आपको आगे की तीन राशियों के बारे में बता देती हूँ। बचे हुए साल में आप पर शनिदेव का कैसा प्रकोप रहेगा और आपको शनिदेव की कृपा पाने के लिए क्या करना है, सब जान जाइए। कर्क राशि वाले लोग भी बचे हुए साल में शनि साढ़े साती और ढैया से दूर ही रहेंगे। जॉब में फायदा मिलेगा, काम की वजह से विदेश जा सकते हैं। प्रमोशन की संभावनाएं हैं, लेकिन इस साल फिजूल खर्च पर रोक लगाएं। शेयर बाजार में ज़्यादा इन्वेस्ट ना करें। परिवार और जीवन साथी का ख्याल रखें। किसी को प्रपोज करने की सोच रहे हैं तो ये साल सही रहेगा। बचे हुए साल का उपाय, चो-, चोकर वाले आटे की दो रोटियां बनाएं। एक को तेल लगाकर दूसरी को घी लगाकर लगा दें हल्का सा। तेल से लगी रोटी पर मीठा रखकर काली गाय को खिला दें और फिर दूसरी रोटी भी खिला दें। इस उपाय को करते समय शनिदेव का ध्यान करें। सिंह राशि है अगर आप भी, तो आपके ऊपर भी शनि की साढ़े साती और ढैया का जो असर है ये नहीं होगा। नौकरी या बिजनेस के सिलसिले में विदेश जा सकते हैं। अगर आप ब्यूटी और पुरानी एंटीक चीज़ों का बिजनेस करते हैं तो आपको सोच से ज़्यादा मुनाफा हो सकता है। बचे हुए साल का उपाय, सवा किलो काला कोयला, एक लोहे की कील काले कपड़े में बांधकर जिस पर शनि की प्रकोप है उसके सिर पर से घुमाकर पानी के पास छोड़ दें। प्लीज़ नदी को खराब नहीं कीजिएगा। कन्या राशि की बात करते हैं। शनि की ढैया का प्रभाव होगा जिससे नौकरी में बदलाव आएंगे। ऑफिस में किसी से बहस ना करें। अधिकारियों से तालमेल बनाए रखें। अपने बिजनेस को स्थिर बनाएं। इसके लिए आप कोई बड़ा कर्ज ले सकते हैं। शादीशुदा जिंदगी के नतीजे सुखद होंगे, लेकिन किसी से प्रेम करते हैं तो प्रपोज करने के लिए ये समय ठीक नहीं है। बचे हुए साल का उपाय क्या है जानिए। शनिवार की रात में रक्त चंदन से अनार की कलम से ओम ह्रीम को भोजपत्र पर लिखकर आपको नित्य पूजा करने से विद्या और बुद्धि की प्राप्ति होती है। ये उपाय पढ़ाई करने वाले बच्चों के लिए भी सबसे फायदेमंद होता है।
चलिए शो में आगे बढ़ते हैं और आपको आज का शनि से जुड़ा दूसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। सवाल ये है कि क्या शनि की साढ़े साती परेशान कर रही है और इसे इस साल के खत्म होने से पहले आप ठीक करना चाहते हैं? हर रोज़ सुंदरकांड या हनुमान चालीसा का पाठ करें। शनिवार को सुबह पीपल के पेड़ पर जल का जल चढ़ाएं। शनि पीड़ा से शांति मिलेगी। शनि साढ़े साती के दौरान काले घोड़े की नाल की अंगूठी या नाव के कील की अंगूठी का भी फायदा मिलता है। अब आगे की तीन राशियों का हाल बता देती हूँ। बचे हुए साल में शनि का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है और आपको कौन सा उपाय करना है, सब जान लीजिए। तुला राशि वालों में भी शनि की साढ़े साती और ढैया का असर देखने को नहीं मिलेगा। अगर हम जॉब की बात करते हैं तो आपको इस साल प्रमोशन मिल सकता है। बिजनेस में भी मुनाफा मिलेगा, लेकिन विदेश में निवेश कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ज़्यादा लाभ होगा। धन कमाने का आपको मौका मिलता ही रहेगा। इस साल में बचे हुए साल के उपाय, शनिवार को ब्लैक डॉग को, ब्लैक काउ को रोटी और काली चिड़िया को दाना डालने से जीवन की रुकावटें दूर होती जाएंगी। ये भी मान्यता है कि शनिवार को तेल से बनी चीज़ें ज़रूरतमंदों को खिलाने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं। वृश्चिक राशि वाले लोग, आप पर शनि साढ़े साती का प्रभाव देखने को मिलेगा। नौकरी वाले लोगों को सावधान रहना होगा। ऑफिस का माहौल और वहां के लोग आपके पक्ष में नहीं होंगे, इसीलिए काम की जगह पर आप अपने सहयोगियों के साथ तालमेल बना के रखें तो इसमें समझदारी है। ये साढ़े साती कारोबार पर भी असर डालेगी, लेकिन प्रॉपर्टी और मोबाइल का बिजनेस करने वाले मुनाफा कमाएंगे। इस साल के बचे हुए साल का उपाय, किसी भी एक शनिवार को शाम के वक्त अपनी लंबाई के बराबर लाल रेशमी धागा नाप लें। अब इसे जल से धोकर आम के पत्ते पर लपेट दें। इस पत्ते पर लपेटे हुए रेशमी धागे को अपनी मनोकामना का ध्यान करते हुए बहते हुए जल के पास छोड़ दें। इससे मनोकामना पूरी होती है। धनु राशि की बात करते हैं। शनि की साढ़े साती का धनु राशि का प्रभाव देखने को मिल सकता है, लेकिन घबराने जैसी कोई बात नहीं होगी, क्योंकि शनिदेव आपको इस अवधि के दौरान मनचाहा लाभ देने वाले होंगे। जॉब में प्रमोशन मिलने की पूरी संभावना है। बिजनेस करने वालों को भी कई गुना ज्यादा मुनाफा कमाने को मिल सकता है। बचे हुए साल के उपाय, शनि की साढ़े साती और ढैया का अन्य कोई शनि दोष हो तो हर शनिवार को किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे दोनों हाथ से उसको छुएं। पीपल के पेड़ को सात परिक्रमा करें। ओम शम शनिश्चराय नमः का जाप करें। बचे हुए साल में अब आपको शनिदेव को प्रसन्न करने वाले उपाय बता देती हूँ। 2018 के बचे हुए छह महीनों में आपके बहुत काम आएगा।
सबसे पहले जानिए शनि के कोप से कौन सा नुकसान होता है। नौकरी और काम में बाधा आती है, बीमारी बनी रहती है, मानसिक अशांति रहती है, पारिवारिक अशांति रहती है, पैसा नहीं बचता है, परेशानी में यात्रा करनी पड़ती है, मित्रों से मतभेद होता है, संतान संबंधित चिंता रहती है, शत्रुओं से परेशानी होती है, मुकदमाबाजी होती है। अब आप सोच रहे होंगे इतनी समस्या तो बता दी लेकिन इलाज नहीं बताया, तो मैं कभी आपको अकेले छोड़ती हूँ क्या? अब जानिए शनि के प्रकोप से बचाने वाला तरीका। शनिवार के दिन को नया काम शुरू नहीं करना चाहिए। शनिवार को अखंड नारियल नदी में प्रवाहित करने से शांति मिलती है। प्रत्येक शनिवार को हनुमान चालीसा का पाठ करना और शनिदेव के दर्शन कर तेल चढ़ाने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं। शनिदेव को शांत करने के लिए दान और पूजन का विधान है। शनि की अनिष्टा निवारण के लिए शनिवार को शनिदेव के मंदिर में तेल चढ़ाएं और दान करें। इसके अलावा काले तिल, काली उड़द, लोहा, काले कपड़े, काले कंबल, छाता, चमड़े के जूते, काली आदि वस्तुओं का दान करें। शनि की अनिष्टा निवारण के लिए शनिवार का व्रत करना चाहिए। अगर व्रत ना कर सकें तो कम से कम नॉन वेजिटेरियन फूड ना खाएं, कम से कम वेजिटेरियन खाएं। संयम से शनि का नाम लेना चाहिए। शनि को रत्न से भी शांत किया जा सकता है। शनि दोष निवारण के लिए शनि रत्न नीलम धारण करना चाहिए, लेकिन ये केवल तुला, वृश्चिक, मकर, कुंभ राशि के लग्न के व्यक्तियों के लिए ही धारण करना अच्छा है। शनि दोष के निवारण हेतु शुभ मुहूर्त में अनुष्ठान से अभिमंत्रित किया हुआ शनि यंत्र धारण करने से शनि की पीड़ा शांत हो जाती है। शनि दोष से पीड़ित जातकों को भगवान शिव, सूर्य, हनुमान जी की आराधना करनी चाहिए। भगवान शिव, सूर्य और हनुमान जी की आराधना करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और शनि की पीड़ा शांत हो जाती है। शनि दोष निवारण के लिए नित्य भगवान शिव के पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करना चाहिए और साथ साथ महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए। इसके अलावा सूर्य नारायण के ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। हनुमान जी बिगड़े काम बनाएंगे। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए शनिवार और मंगलवार को महावीर हनुमान जी की आराधना करें। ओम हनुमते नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। नित्य हनुमान चालीसा का पाठ करें। सुंदरकांड का पाठ करने से अशुभ समय में अशुभ प्रभावों में निश्चित रूप से कमी होती है। चलिए अब शो में आपको शनि का तीसरा महा उपाय क्या है ये बता देती हूँ। अगर सोच रहे हैं शनिदेव को कैसे प्रसन्न करें, सूर्यास्त के बाद हनुमान जी की आराधना करें। पूजा में सिंदूर, काले तिल, तिल के तेल, दीपक, नीले रंग के फूलों को यूज करें। अब मैं आपको आखिर की तीन राशियों पर पूरे साल शनि का क्या प्रभाव पड़ने वाला है बता देती हूँ। बचे हुए साल में आपके लिए बहुत काम की जानकारी है।
मकर राशि के लोग, शनि की दशा बदलते ही मकर राशि की शनि साढ़े साती आरंभ हो जाएगी, लेकिन शनि संबंधित सभी उपाय कर लेना ही समझदारी होगी। इसके लिए आप किसी ज्योतिषी से सलाह लीजिए। मकर राशि के लिए शनि साढ़े साती अपने पहले चरण में फायदेमंद होगी। जॉब, कारोबार दोनों में लाभ होगा। साल का उपाय, बचे हुए साल का उपाय, शनि को मनाने के लिए हनुमान जी की पूजा करना भी अच्छा उपाय है। हर मंगलवार और शनिवार को हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी के दर्शन और उनकी भक्ति करने से शनि के सभी दोष समाप्त होते हैं। ऐसा करने से आप बुरे हालात से आसानी से निकल आते हैं। कुंभ राशि की बात करते हैं। शनि की साढ़े साती या ढैया का कोई प्रभाव नहीं होगा। धन का आगमन होगा। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से काफी बेहतर हो जाएगी। जॉब और कारोबार दोनों ही आपके हित में होंगे। इस दौरान माता-पिता के सेहत का ध्यान रखें और बोली पर कंट्रोल रखें। बचे हुए साल का उपाय, शनिवार को शाम को दिन छिपते के समय पीपल के पेड़ के नीचे चौमुखा दीपक जलाने से धन, वैभव, यश में वृद्धि होती है। नौकरी वालों की ऑफिस में स्थिति अच्छी होती है। कारोबार वाले के बिजनेस में भी वृद्धि होती है। मीन राशि की अगर हम बात करें तो बचे हुए साल में शनि आपके लिए फायदेमंद नहीं, लेकिन नुकसान भी नहीं देगा। जॉब करते हैं तो ऑफिस पर सिर्फ तालमेल बिठाना ही आपको फायदा दे देगा। छात्रों के लिए ये समय मेहनत वाला है। आर्थिक स्थिति सही रहेगी। घर की मरम्मत पर आप अधिक खर्चा करने वाले हैं। बचे हुए साल का उपाय, शनिवार के दिन किसी भी चीज़ के बुरे फल को दूर करने के लिए काली चीज़ें जैसे उड़द की दाल, काला कपड़ा, काले तिल, काले चने किसी गरीब को दान देने से शनिदेव की कृपा बनी रहती है। बचे हुए साल को अच्छा बनाना है आपने तो आपको जानना होगा कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिससे आज के दिन यानी कि शनिवार को नहीं खरीदना चाहिए। शनिदेव के प्रकोप का ये शिकार होते हैं जो खरीदते हैं। भारतीय समाज में ये परंपरा है कि लंबे समय से जो चली आ रही है, शनिवार को लोहे का बना सामान नहीं खरीदना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि शनिवार को लोहे का सामान खरीदने से शनिदेव नाराज हो जाते हैं। इस दिन लोहे से बनी चीज़ों के दान का विशेष महत्व है। लोहे का सामान दान करने से शनिदेव की कोप शांत होते हैं। घाटे में चल रहा व्यापार मुनाफा देने लगता है। साथ ही शनिदेव यंत्रों से होने वाली दुर्घटना से भी बचाते हैं। इस दिन तेल खरीदने से भी बचना चाहिए। हालाँकि तेल का दान किया जा सकता है। काले डॉग को सरसों के तेल से बना हलवा खिलाने से शनि की दशा टलती है। शनिवार को सरसों या कोई भी तेल खरीदने से बीमारी घर आती है। नमक हमारे भोजन का सबसे अहम हिस्सा है। अगर नमक खरीदना है तो बेहतर होगा कि शनिवार की बजाय किसी और दिन ही खरीदें। शनिवार को नमक खरीदने से घर पर कर्ज आता है। काले तिल का पूजन में बहुत महत्व है।
शनिदेव की दशा टलने के लिए काले तिल का दान और पीपल के वृक्ष पर भी काले तिल चढ़ाने का नियम है, लेकिन शनिवार को काले तिल कभी ना खरीदें। कहा जाता है इस दिन काले तिल खरीदने से शुभ काम में बाधा आती है। शरीर के लिए जितने ज़रूरी कपड़े हैं उतने ही जूते भी हैं। खास तौर से काले रंग के जूते पसंद करने वालों की तादाद आज भी काफ़ी है। अगर आपको काले रंग के जूते खरीदने हैं तो शनिवार को ना खरीदें। मान्यता है कि शनिवार को खरीदे गए काले जूते पहनने वालों को काम में असफलता मिलती है। झाड़ू घर की नेगेटिव एनर्जी को बाहर फेंकता है, लेकिन शनिवार को झाड़ू कभी भी नहीं खरीदनी चाहिए। इससे लक्ष्मी भी रूठ जाती है, दरिद्रता का आगमन होता है। बचे हुए साल को बेटर करने के लिए शनि का एक और उपाय जानिए। क्या शनि अशुभ फल दे रहा है? बचे हुए साल में अशुभ फल को शुभ फल में बदलना चाहते हैं तो शरीर के बाल झड़ने लगे हैं, अगर आईब्रोज के बाल झड़ने लगे हैं तो समझना चाहिए कि शनि अशुभ फल दे रहा है। ऐसे में परेशान ना हो, बस शनिवार का व्रत करें। रोटी में ज़रा सा तेल लगाकर डॉग या कौवे को खिलाएं। देखिए, आप नीलम को या जमुनिया को अपनी मिडिल फिंगर में भी पहन सकते हैं। धीरे धीरे सब ठीक होने लगेगा। एंटरटेनमेंट के बाद बाद में ज़रा कल को अच्छा कीजिए। अपने राशि के हिसाब से छोटी सी टिप फॉलो कीजिए और दिन को अच्छा बनाइए। मेष राशि के लोग शाम को कल के दिन हनुमान मंदिर ज़रूर जाइएगा आप। लक साथ दे रहा है आपका 78%। वृषभ राशि के लोग मंदिर के दान पात्र में पैसे दान करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। मिथुन राशि के लोग अपने काम खुद कीजिए। लक साथ दे रहा है आपका 58%। कर्क राशि के लोग ऑफिस का काम घर ना लाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 56%। सिंह राशि के लोग खाने में नखरे ना करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 50%। कन्या राशि के लोग सोचा हुआ काम शुरू कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%। तुला राशि के लोग पानी में फूल डालकर नहाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। वृश्चिक राशि के लोग पॉजिटिव सोच को आपको रखना है। लक साथ दे रहा है आपका 62%। धनु राशि के लोग बुजुर्गों को फल खिलाएं। किस्मत साथ दे रही है आपका 67%। मकर राशि के लोग लंच में कल दही ज़रूर खाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%। कुंभ राशि के लोग चेहरे पर बेसन लगाएं। किस्मत साथ दे रही है आपका 60%। मीन राशि के लोग तुलसी के दो पत्ते खाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%।
फेसबुक पर ऐशा ने अपनी प्रॉब्लम हमसे शेयर की है। उनके फादर काफ़ी समय से लेबर प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, जिसका भुगतान उनको करना पड़ रहा है। इसका उपाय जानना चाहते हैं। अपने फादर को कहिए फैक्ट्री के वेस्ट में ब्रास के गरुड़ लगा देंगे और पांच चांदी के स्वास्तिक लगा देंगे, लेबर रिलेटेड प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। पर ध्यान रखिएगा, वेस्ट में टॉयलेट होगा तो तकलीफ बनी रहेगी। आइए आपको पांचवा महा उपाय बताते हैं शो के आखिर में शनि से जुड़ा हुआ। क्या है सवाल? क्या शनि की पीड़ा भोग रहे हैं आप? मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में तिल का दिया जलाने से भी शनि की पीड़ा से मुक्ति मिलती है। कल है संडे और हम बात करेंगे सूर्यदेव की। सूर्यदेव को मनाना तो ज़रूरी है अगर ज़िंदगी में यश, पावर, अथॉरिटी चाहिए, लेकिन इस पर कल बात करेंगे। अभी मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.